आपकी अनुमती है तो शुरू करें आज की इस पत्रकार वारता का सार है जो आदर्णिये सिंग्भी साब और मैं हम आपके बीच में एक महत्वपूर्ण विशे लेकर आएं हैं डरेंगे नहीं जूकेंगे नहीं सीना ठोक कर लडेंगे अंग्रेजी हकूमत को जड़ से उखाडने के लिए भारतिय राश्ट्रिय कॉंग्रेस ने साल 1937 में नैशनल हेरल्ड अखबार निकाला जिसके प्रनेता थे महत्मा गांधी, पंडित नेहरू, सरदार पटेल, शिरी पुरुशोतन दाश्टंडन, आचारिय नरिंद्र देव, रफी एहमत के दुआई ये लोग थे अंग्रेजों को इस अखबार से इतना खत्रा महसूस हुआ, कि उन्होंने 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दुरान नैशनल हेरल्ड पर बैन लगा दिया, जो 1945 तक चलता रहा आजादी के आंदोलन की आवाज बने इस अखबार का मूल मंतर तब और अब दोनों समय था, आजादी खत्रे में है, अपनी पूरी ताकत से इसकी रक्षा करें आज फिर उस समय की अंग्रेजी हकूमत का समर्थन करने वाली विचारधारा, आजादी के आंदोलन की इस आवाज को दबाने का घिनोना शडियंतर कर रही है इस शडियंतर के मुखिया स्यम प्रधान मंत्री शिरी नरेंदर मोदी हैं और उनका हतियार, उनका चहेता और पालतु इडी है देश को गुमरह करने के लिए आए दिन मुद्दों को भटकाने की राजनीती में माहिर मोदी सरकार अब बदले की भावना में अंधी हो गई है जिस मानसिक्ता ने अंग्रेजों का साथ दिया था आज गुलामी की प्रतीक वो मानसिक्ता आजादी की कुरुबानियों से प्रतिशोद ले रही है इस बार उन्होंने एक नई कायराना वे डर्पोग साजिश की है National Herald मामले में अप्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने कॉंग्रेस अध्यक्षा श्रिमती सोन्या गांधी जी वे हमारे नेता श्री राहुल गांधी जी को ED से नोटिस जारी करवाया है साफ है कि ताना शाह डर गया है साफ है कि शाशन के सब मोर्चों पर अपनी नाकामियों को छुपाने में विफल ताना शाब छटपटा रहा है देश को गुम्रह करने के लिए भारतिय राश्टिय कॉंग्रेस के नेत्रितव के खिलाफ एक घिनोना और कायरता पूरन शडियंतर रचा जा रहा है उसके सारे तथ्यों को लेकर आज अभिशेक सिंग्वी जी आपके बीच उपस्थित हैं मैं अनुरोद करूँगा कि वो आपसे इस बारे में संपूरन बात करेंगे आदर्णिय सिंग्वी साब धन्यवाद सुर्जेवाला साब मेरे अदर्णिय मित्र ने आपको संदर्भ परिपेक्ष बताया है मैं पहले अंग्रेजी में बोलता हूं आप हिंदी में बोलें फिर बाद में मैं आपसे हिंदी में भी बोलूँगा संख्षेप में तौनों चीजें 熟 बज्येवाद टिए अधर बाद वेचेश अप्रव एक बेड टूज Tr Adapt दे ए्स प्रॉडे,ेजल शोजेत ज़यर्स अंट्ब्सस् प्योड का्पााँ है वी प्टियूशनीर्द टो दीविक्स दिवीयर्श्द ग डिवेड़ग गला, the attention of citizens from the multifarious vital issues of inflation, falling GDP and social unrest, social divisiveness in this country. And I will demonstrate that to you in a minute. By targeting National Herald, about which my honourable friend just spoke at some length, about its history, about its origin, about its legacy, about its evolution, by targeting National Herald every now and then, the BJP has in fact disgraced, disrespected and dishonoured the freedom fighters, the stalwarts of this nation and their contributions to the freedom struggle where incidentally this particular party or its predecessors had absolutely need no role to play. Friends, this is truly a very weird case, alleged case, a money laundering case on which summons are issued with no money involved. I have yet to hear of this absolute acrobatics in imagination of creating a summons in respect of an allegation of money laundering where no money is involved. Now, I take you back very simply without being legalistic, without being technical on four or five admitted facts. Number one, and you have to see that it reeks, what I am telling you now, reeks of vendetta, of pettiness, of fear, as my friend said, of political cheapness. The CBI allegations in this regard or the investigative process in this regard, let me be more accurate, starts with a well-known bettor of the Congress Party, Dr. Subramaniam Swami and we are taken back to 2014 to 2015 period. From 2014 to 2015, the ED has not thought it fit till today because they know they have no material to seek summons about the Congress President or about the former Congress President. Today, on the same facts, exactly the same alleged acts and omissions, not a comma, full-stop change, in 22 June or in 22 end May, you are issued summons to divert attention on the same facts by ED. Now, what is the issue on facts and why I said there is a strange case of alleged money laundering without money. There is, as my friend said, a company called AJL. It is a venerable old company for decades. It carries the great flag of National Herald with the legacy and the evolution we have just discussed. Over the years, it was there to project a thought process, a set of values, but commercially could not succeed. Therefore, commercially, AJL had a lot of financial problems over the decades. Ultimately, the Congress Party, which believes in those values, stepped in and over a period of time gave 90 odd crores as financial support at different times. So, AJL became an indebted company, a company with debt. Now comes a remarkable thing. AJL did what every company in India does, what every company abroad does, what is known as the basics of corporate activity. It converted its debt into equity. So, this debt of 90 crores was assigned to a new company and you must note what the new company is. It is called Young India. So that the books of AJL became debt free. Young India in turn, which received the debt was a newly created company under a special provision of the Companies Act, Section 25, which has two very vital conditions. A not-for-profit company it has to be, by definition, by statute, by law, and no dividends can be given to its shareholders or directors. So, you cannot create a company where he and I are shareholders and we take 100 rupees, 50 rupees each out of the company. You cannot take a penny. This is the nature of the Section 25 company which Young India is. Now, the third important facet. He is AJL, I am Young India. By giving his assignment, I start holding his shares, but this company AJL remains just the same. This AJL continues to hold all the properties it was holding earlier. It continues to be the owner of National Herald. It continues to be the printer and publisher. Only change is that I hold the shareholding of AJL. So, my question to myself is that a kindergarten student or a first-year law student will tell you there is no change of transfer of property. My friend here is AJL. He owns this pen. It continues to own the pen. I start having his shareholding in him, but this pen is continued to be owned by him. It is an independent entity. There is not a transfer of a small pen, nothing. Where is the money laundering? Where does it arise? Where is the money? So, there is no money. There is no transfer of property. There is no transfer of money and yet a charge of money laundering is done. Young India cannot use money in any form which it gets because it can neither pay dividend nor accumulate profit by which it can give out the money. This is why better minds, objective minds, non-malevolent, non-malefide minds close this case and you know this we have said so earlier on the podium as far back as 2015 on the file. But as malafide as this government is, they sack the head of the organization ED at that time. They get a new opinion and they try to reopen in respect to which seven years later today, they are summoning the Congress President, the former Congress President, Srivati Sonia Gandhi and Mr. Rahul Gandhi. Friends, this is part of a larger disease. A disease which will consume the ruling party ultimately. The disease is one of attacking every political party purely on vendetta terms. From Kashmir to Kanyakumari, from Farooq Abdullah to DMK from Gujarat to West Bengal, from Mevani to Mamata Banerjee and the family of Mamata Banerjee. The BJP has brought or tried to bring malafide every political opponent under the net of puppet agencies like ED, CBI, IT, etc. As my friends say, we will face them. We are not in a bit scared or overawed or intimidated by such cheap tactics. But this interaction is being held to tell you the hollowness, more hollow than a pack of cards of the essential allegation on which summons is issued. Nothing exists because nothing can exist and therefore we want you to see it for what it is. Thank you. इसको मैं संक्षेप में हिंदी में बोल देता हूँ. मेरे आदर्णे मित्र ने आपको इसका संदर्व बताया, इसका इतिहास बताया, National Herald की विरासत बताई और उसकी कई दशकों भारत की आजादी की कई दशकों पहले से उसका इतिहास बताया. उसके साथ जुड़ेवे ऐसे दिगज नाम उन्होंने बताये. मैं आपको संक्षेप में इतना कहना चाहता हूँ कि ये एक इतना ज्यादा मन-घरंत, कालपनिक आरोप है, कि एक प्रकार से ये मजाकिया चीज़ है. और मैं आपको ये प्रमानित करना चाहता हूँ कि सिवाए इस प्रतिशोध की जो भावना, जिसके साथ ये सत्तारूड पार्टी अपने हर राजनेतिक विरोधी को अटैक करती है, इसमें कुछ भी नहीं है. पांच या छे तत्थे बड़े सरल हैं, उनको आप देख लीजिए और अपने आप निर्ने करिए कि इस प्रकार का समंस माननिया कॉंग्रेस अध्यक्ष और पूर कॉंग्रेस अध्यक्ष को दिया जा सकता है 2022 में. नमबर एक, यही चीजों के विशे में कानूनी कारवाई 2014-15 से चल रही है. आज साथ साल बाद इस प्रकार की चीजों में ED को लाया गया है. नमबर दो, यह विचित्र केस इसलिए है कि जहां कोई पैसा नहीं है, या जहां कोई प्रॉपर्टी का स्थानांतरन नहीं है, वहाँ पर मनी लॉंडरिंग कैसे हुई, यह हमको कोई समझाए. मानने मोदी जी के बहुत सारे काविल जो एडवाइजर्स हैं वो समझाएं. हुआ सिरफ इतना के एक कंपनी है एजे एल, पुरानी कंपनी है, वो दशकों से नैशनल हेर्ड चला रही है. चूंकि वो एक आदर्शों पे मूलियों के आधार पर चलाती थी अकबार, कमर्श इतनी सफल नहीं हुई. कई दशकों के दोरांड लगबग 90 करोड रुपे, जो सब दिये गए हैं आपचारिक रूप से, वो उसकी डेट हो गई, रिन हो गया. उस कंपनी को फाइनेशली मजबूत करने के लिए, मजबूत करने के लिए, आदर्शों मूलियों जिन के लिए वो खड़ी है, उसको मजबूत करने के लिए, इस रिन को हटाने के लिए, उसके किताबों को साफ करने के लिए, एक बड़ी सरल चीज की गई, जो इस देश में हर कंपनी करती है, विदेश में हर कंपनी करती है, उसने इस रिन को एक्विटी में परिवर्तित करने का निर् भुक्तान, करमचारियों के वेजिस के भुक्तान के लिए उनको भी दिया गया, सब कुछ आपचारिक रूप से हुआ, अब जब आप कनवर्ट करते हो रिन को एक्विटी में, तो आपको ये जो रिन है, उसको असाइन करना पड़ा, एक और कंपनी को ये वैसे किसी भी कंप अब दावधान, कंपनी जैट के अंतरगर, सेक्शन ट्वेंटी फाइव कहते हैं उसको, वो बनाई गई कंपनी जिसमें दो बड़े महत्वपूर्ण प्रतिबंद हैं, आम कंपनी की तरह नहीं, सेक्शन ट्वेंटी फाइव कंपनी न तो कोई डिविडिन दे सकती है, न प्रॉफिट जिस प्रकार से कमर्शली प्रॉफिट समझा जाता है, उसका इस्तमाल कर सकती है, यानि अगर दस हजार करोड भी वो कमा ले, तो एक पैसा भी डिविडिन के रूप में बाहर नहीं निकल सकता, इस कंपनी में वो 90 करोड या जो भी डेट था ट्रांसफर एजेयल में, और एजेयल के पास जित्ती भी समपति है, अचल या मोवेबल, वो सब एजेयल के पास ही रहती है, तो दूसरा बिन्दू के एक पैसे का, एक अचल समपति का, एक बिल्डिंग का, एक फ्लैट का, एक किसी चीज का स्ठानानतरण ट्रांसफर कहीं नहीं हुआ किसी को नहीं हुआ कभी नहीं हुआ तीसरी बात जो कुछ भी रुपया आया यंग इंडिया में कभी ये किसी का आरोब भी नहीं है कि उसको बाहर दिया गया डिविडेंड दिया गया जो दे नहीं सकते सेक्शन 25 बे चौथा कि जब वही सब चीज वैसी हैं तो money laundering कहां से आ बंद हुए मेरा उसके अंतरकत 2015 में ये केस बंद हो गया था याद रखिए 2014 के पहले का केस है एडी की तरफ से ये केस बंद हो गया हमारे 70 रूर सरकार के लोगों को अच्छा नहीं लगा उन्होंने एडी में लोगों को बदला हटाया निरस्त किया अपने पदों से और न कभी उनको यहां से मोड़ना है ध्यान आपका ध्यान आकर्शित करना है कभी इंफ्लेशन से कभी जो अभी GDP फिगर्स हो रहे हैं उनसे जो विभाजन की भावना चल रही है इस देश में जो असमंजस की और जो समाजिक उथल पुथल चल रहा है उससे हटाने के लिए तो दोस्तों मैं अपनी बात अंत करना चाहूंगा यह कहके कि इस देश में इस प्रकार से अपने पपिट जैसा मेरे दोस्त ने कहा कभी ED कभी CBI कभी IT का दुरुपयोग करके हर राजनेतिक विरोधी को कश्मीर से कन्या कुमारी और गुजरात से पश्चिम बंगाल तक डराना धमकाना और देश का पुरा ध्यान इधर से उधर करना ये टक्नीक अप पुरानी हो गई है जैसा हमने का हम न डरेंगे न जुकेंगे और सीना ठोक कर ऐसे कारनामों का सामना करेंगे लेकिन आप एक बात समझ दीजिए कि कोई भी जो अक्षर ABC भी जानता हो कॉमन सेंस का या कानून का वो यह नहीं कह सकता कि इसमें कोई बनी लॉंडरिंग का केस शुरू भी होता है बनिजबत इसके कि उसकी कारवाई आगे जा सके देखिए बिलकुल लड़ेंगे आपने एक प्रकार की जो साफ़गोई की लड़ाई है वो आज शुरू हुई है ये भी राजदिती का एक हिस्सा है कानून का भी हिस्सा है आपको स्पष्टिकरन देना ये कारवाई चलती रहेगी कुछ दिल पहले का नोटिस है लेकिन जैसा हमने कहा कि पूरी तरह से हम उसकी तामील करेंगे हमें कुछ छपाना नहीं है और पुर जौर तरीके से बिना डरे बिना हटे बिना हैजिटेशन की हम इसका सामणा करेंगे और इसके बारे में आपको आज सब तह्ट्र बताएं इन्हों को प्रुट अमन्स कोप्राइब था जजी बनादिश और प्रुट जीज जिल विए इन्हों प्रुट पूल प्रूट जो सब्सक्राइब रिख प्रूट एंट पूल जा कि और तक जो हैं दो हैं? आपना प्रिवर्ट बाइल the court of public opinion, not the ED at this stage. As far as ED is concerned, we will give them whatever answers they want and whatever questions they ask. I think this is a political battle. This is nothing else. You are not… No, they are both. Legal, political, social, everything. Communication, everything. Sir, आपने कहा कि इस तूरे केस में कालुपनिक है, कोई मुद्दा में केस चलाया जाया जाया, अब निकट भविष्य में, कि इस तरह के समन में क्या कि इस तरह के समन में क्या कानूनि राचता है, देखिए, ऐसा है, इन तथ्यों का कोई खास माईने नहीं, लेकिन आप पूछ रहे हैं, तो अभी वाला जो notice है माननिय कॉंग्रेस अध्यक्ष का वो आठ तारीक उनको बुलाता है एक point दूसरा इसमें जो भी उत्तर होते हैं तथ्य होते हैं जो कानूनी जवाब होते हैं वो सब उनको दिये जाएंगे कानून की प्रक्रिया है उसको देखा जाएगा लेकिन हमारा आज का उद्देश्य वो है जो हमने आपको बताया है आट जून आट जून बिल्कुल जाएंगे बिल्कुल सौ प्रतिशा जाएंगे आठ जून आठ जून आठ आठ मैने का के माननिय कॉंग्रेस अध्यक्ष जाएंगी अगर राहुल जी यहाँ हुए तो जाएंगे नही को पता नहीं डीटेल्स अभी थैंक्यू गाइस थैंक्यू गाइस थैंक्यू जान नहीं है नोटे से लिखाया उसमे क्या बड़ी झाले नहीं हुए मुझन नहीं गुभ जता हुए जब किफेके सड़ांगे झाल झाल